हेलो दोस्तों, I S P C S science में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे हम लोग श्वसन तंत्र से संबंधित जितने भी एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं अलग अलग एग्जामों में, उन सारे प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे हल करने वाले हैं। दोस्तों आप अगर इसका रिवीजन करना चाहते हैं तो आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके आसानी से रिवीजन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, श्वसन की क्रिया संपन्न होती है ए माइटोकॉन्ड्रिया में, बी हरित लवकों में, सी राइबोसोम में, डी लाइसोसोम में। तो सही आंसर हो जाएगा ए माइटोकॉन्ड्रिया में। अगला प्रश्न है, स्तनधारियों में श्वसन होता है ए क्लोम द्वारा, बी श्वसन नली द्वारा, सी त्वचा द्वारा, डी फुफ्फुस ब्रैकेट फेफड़ा द्वारा। सही आंसर हो जाएगा डी फुफ्फुस या फेफड़ा द्वारा। अगला प्रश्न है, श्वसन की क्रिया में वायु के कौन से घटक की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है? A carbon dioxide, B oxygen, C nitrogen, D जल वाष्प। सही आंसर हो जाएगा सी नाइट्रोजन। अगला प्रश्न है, मनुष्य में श्वासोच्छ्वास में बाहर निकली वायु में O2 की मात्रा होती है ए चौदह परसेंट, बी सोलह परसेंट, सी बीस परसेंट, डी पच्चीस परसेंट। तो O2 जो है वह कितना बाहर निकलता है? सोलह परसेंट।
तो दोस्तों अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। आप किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, साइंस का अगर आपका लेवल को बेस्ट बनाना है तो यह चैनल आपके लिए बहुत ही स्पेशल है और इसे मैं विशेष तरीके से बनाया हूं ताकि साइंस का जो भी आपका कॉन्सेप्ट है वो क्लियर है और कोई भी एग्जाम में जब साइंस का पेपर है, साइंस का जो भी क्वेश्चन है उन प्रश्नों को सॉल्व करने के लायक आप बन जाए।
अगला प्रश्न है, ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण के फलस्वरूप कितने अणु एटीपी का निर्माण करते हैं? ए दो, बी अट्ठाईस, सी अड़तीस, डी अड़तालीस। सही आंसर होगा सी अड़तीस। अगला प्रश्न है, मनुष्य एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? ए सोलह से अठारह, बी बीस से पच्चीस, सी बारह से इकतालीस, डी सत्तर से बहत्तर। सही आंसर होगा ए सोलह से अठारह। अगला प्रश्न है, भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? ए केंद्रक, B lysosome, C ribosome, D mitochondria. सही आंसर होगा डी माइटोकॉन्ड्रिया। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में ऑक्सीजन का अभिगमन होता है ए एक रक्त के द्वारा, दो फुफ्फुस के द्वारा, तीन ऊतक के द्वारा, अभिगमन का सही अनुक्रम है ए एक दो तीन, बी तीन एक दो, सी दो एक तीन, डी एक तीन दो। तो सबसे पहले जो ऑक्सीजन जाता है वो किसके द्वारा जाता है? वो जाता है फुफ्फुस के द्वारा, फिर उसके बाद रक्त के द्वारा, फिर उसके बाद ऊतक के द्वारा। तो सही आंसर हो जाएगा बी तीन एक दो। अगला प्रश्न है, जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो श्वास की गति ए कम हो जाती है, बी परिवर्तित नहीं होती है, सी बढ़ जाती है, डी पहले घटती है फिर बढ़ती है। सही आंसर होगा सी बढ़ जाती है। अगला प्रश्न है, कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता निम्नलिखित में से किसको मुख्यतः प्रभावित करती है? ए वायु श्वसन, बी अवायु श्वसन, सी ग्लाइकोलाइसिस, डी रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को। तो सही आंसर हो जाएगा डी रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को प्रभावित करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव रूपांतरण मानव शरीर को अधिकतम ऊर्जा प्रदान करता है? ए एडीपी से एएमपी, बी एटीपी से एडीपी, सी एडीपी से एटीपी, डी एएमपी से एडीपी। सही आंसर होगा बी एटीपी से एडीपी। अगला प्रश्न है, श्वसन में ऊर्जा उत्पादित होता है ए एडीपी के रूप में, बी एटीपी के रूप में, सी एनएडीपी के रूप में, डी सीओ टू के रूप में। सही आंसर होगा बी एटीपी के रूप में। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का कौन सा भाग शरीर ताप को नियंत्रित रखता है? ए हृदय, बी फेफड़ा, सी यकृत, डी वृक्क। सही आंसर होगा बी फेफड़ा। अगला प्रश्न है, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग कितनी होती है? ए चार परसेंट, बी आठ परसेंट, सी बारह परसेंट, डी सोलह परसेंट। सही आंसर होगा ए चार परसेंट। अगला प्रश्न है, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? ए लैक्टिक अम्ल, बी ग्लूकोज व एटीपी, सी पायरुविक अम्ल, डी फ्यूमरिक अम्ल। सही आंसर होगा सी पायरुविक अम्ल। अगला प्रश्न है, अनॉक्सी अवशोषण का अंतिम उत्पाद होता है? ए सी ओ टू तथा जल, बी फ्यूमेरिक अम्ल, सी लैक्टिक अम्ल, डी पायरुविक अम्ल। सही आंसर होगा सी लैक्टिक अम्ल। अगला प्रश्न है, कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता है क्योंकि उसका श्वसन अंग है। ए क्लोम, बी वातक, सी पुष्प फुसफुस, डी फुसफुस। सही आंसर होगा बी वातक। अगला प्रश्न है, मछली की विशेष संरचना जो उसे श्वास लेने में मदद करती है? ए नथुना, बी एस्पेरिकल, सी फेफड़ा, डी गिल्स। सही आंसर होगा डी गिल्स। तो दोस्तों, इस तरह हम लोग श्वसन तंत्र से संबंधित इन प्रश्नों को सॉल्व किए हैं जो अलग-अलग एग्जामों में पूछे गए हैं। आशा करते हैं दोस्तों यह आपको अच्छा लगा होगा और इस तरह के और भी वीडियो अगर आप चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं और अगला वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके, इसीलिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। और अभी तक आप अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।